Hello Friends, PHP सीखने की सीरीज़ में एक बार फिर से आपका स्वागत है। और आज के इस वीडियो के अंदर हम PHP के अंदर super globals get and post के बारे में बात करेंगे। और यदि फ्रेंड आपने अभी तक इस सीरीज़ के ये सभी वीडियोस नहीं देखे जो कि PHP के ऊपर हैं, तो मैंने ऑलरेडी इस पर एक प्लेलिस्ट बना दी है और इस प्लेलिस्ट का लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। इस प्लेलिस्ट में मैं अभी तक नाइन वीडियोस को अपलोड कर चुका हूं, तो पहले आप इन सभी वीडियोस को ज़रूर देखिए ताकि आपको आगे आने वाले वीडियोस को समझने में कोई प्रॉब्लम नहीं आए। तो देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको सुपर ग्लोबल्स गेट और पोस्ट को समझाने से पहले एक बात बताना चाहूँगा कि यदि आपने HTML लैंग्वेज को सीखा हुआ है तो उसके अंदर आपने फॉर्म बनाना भी सीखा होगा। नहीं सीखा है तो मैंने HTML में ऑलरेडी आपको फॉर्म बनाना सिखा दिया है, तो मैं उस वीडियो का लिंक भी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दे दूंगा, तो आप फॉर्म बनाना ज़रूर सीखना, ठीक है, अगर आपको फॉर्म बनाना नहीं आता है HTML से। तो अब मैं आपको देखिए क्या समझाने वाला हूँ, पहले आप वो समझना और ये इस वीडियो को स्किप करके बिल्कुल मत देखना, क्योंकि देखिए इस वाले चैप्टर से PHP इंटरव्यू के अंदर काफ़ी सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो अब मैं बात कर रहा था कि HTML फॉर्म की। अगर आपको HTML फॉर्म बनाना आता है तो आपको देखिए ये बात मालूम होगी कि जो फॉर्म आप HTML से बनाते हैं वो फॉर्म केवल एक डिज़ाइन होता है। आप उस फॉर्म को अगर फिल करके सबमिट बटन पर क्लिक करेंगे ना तो फ्रेंड वो HTML फॉर्म कोई भी काम नहीं करता, वो सिर्फ एक डिज़ाइन होता है। अगर आप चाहते हैं कि HTML फॉर्म को हम फिल करें और जब सबमिट बटन पर हम क्लिक करें तो उसके बाद वो जो डेटा है ना कहीं ना कहीं जाकर स्टोर होना चाहिए सर्वर पर, तो उसके लिए हमें PHP की हेल्प लेनी पड़ती है। ये बात तो मैंने आपको शुरुआत में ही बता दी थी जब PHP हमने स्टार्ट करी थी। तो फ्रेंड देखिए PHP में भी उस काम को कराने के लिए बहुत सारे फंक्शन बने हैं, तो उनमें से आज हम देखिए गेट मेथड और post method के बारे में बात करने वाले हैं। और देखिए यहाँ पर गेट और post method को यूज़ में लेने से पहले हम PHP के अंदर सुपर ग्लोबल्स गेट वेरिएबल और पोस्ट वेरिएबल के बारे में बात करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, होता यह है कि जो HTML फॉर्म है उससे डेटा को कलेक्ट करने के लिए हमारे पास PHP के अंदर ये दो वेरिएबल हैं, गेट एंड पोस्ट। लेकिन ये जो वेरिएबल है ना ये सुपर ग्लोबल वेरिएबल है, ठीक है। और आप जब HTML से डेटा को सेंड करते हैं तो वो डेटा को कलेक्ट करने के लिए यहाँ पर PHP में दो मेथड का हम यूज़ करते हैं, एक गेट मेथड, एक है post method, ठीक है। तो ये गेट मेथड और post method में क्या डिफरेंस है, कब कौन सा यूज़ करना चाहिए, इस पर आपको ध्यान देना है। यहाँ से देखिए इंटरव्यू के लाइक क्वेश्चन भी बनते हैं, ओके। तो पहले आप ये समझिए कि ये गेट और पोस्ट यूज़ क्यों करते हैं। अभी मैंने आपको क्या बताया, गेट और post method का यूज़ करके ही आप HTML फॉर्म से डेटा को कलेक्ट कर सकते हैं। डेटा को जब तक आप कलेक्ट नहीं करेंगे तब तक वो सर्वर पर सेव कैसे होगा। तो पहले हमारे पास PHP के अंदर कुछ ऐसा मेथड होना चाहिए ना जिससे हम HTML से HTML फॉर्म में जो डेटा सेंड किया जा रहा है उसको पहले कलेक्ट कर सकें। कलेक्ट करने के बाद ही तो हम सर्वर में सेव करेंगे। तो फॉर्म तो हम HTML से बनाएंगे और कलेक्ट करने का काम हम PHP के थ्रू करेंगे, और PHP में भी किसके थ्रू, गेट एंड पोस्ट के थ्रू। अब इन दोनों में से कौन सा कब यूज़ करना चाहिए वही हमें आज समझना है। तो पहले हम गेट के बारे में जानते हैं।
तो गेट में होता यह है, अगर आप गेट मेथड यूज़ कर रहे हैं तो information sent from a form by using get method is visual to everyone. Means कि जो आप इंफॉर्मेशन HTML form से सेंड कर रहे हैं ना, और उस इंफॉर्मेशन को सेंड करने के लिए अगर आपने अपनी PHP स्क्रिप्ट के अंदर गेट वाले मेथड का यूज़ करा है तो जो इन्फॉर्मेशन आपने सेंड करी है ना उसे कोई भी देख सकता है। और वो इन्फॉर्मेशन आपको कहाँ दिखाई देती है, यूआरएल के अंदर, जो वेब एड्रेस होता है वहाँ यूआरएल में आप देखेंगे तो वो इन्फॉर्मेशन आपको दिखाई दे जाएगी। दूसरी बात, गेट मेथड की एक लिमिटेशन होती है इन्फॉर्मेशन को सेंड करने की। अब मैं आपको एक बात और बता देता हूँ कि गेट मेथड का यूज़ आपको वहाँ करना है जहाँ आप ऐसी इन्फॉर्मेशन सेंड कर रहे हैं जो सेंसिटिव नहीं है। अगर वो इन्फॉर्मेशन सेंसिटिव है तो कभी भी गेट मेथड का यूज़ नहीं करना चाहिए, क्योंकि वो इन्फॉर्मेशन यूआरएल में शो होती है। तो जो डेवलपर होते हैं वो सिक्योर वेबसाइट बनाते हैं। जब डेटाबेस कनेक्टिविटी का काम किया जाता है तो सबसे ज़्यादा जो यूज़ में आने वाला मेथड होता है वो होता है POST method. क्यों होता है POST method? तो देखिए मैंने यहाँ पर नीचे आपके लिए लिख के रखा हुआ है कि POST method से जो इन्फॉर्मेशन सेंड की जाती है ना वो इनविजुअल होती है, वो हर कोई नहीं देख सकता। जब इन्फॉर्मेशन आप HTML form से सबमिट कर रहे हैं ना, आपने कभी ना कभी कोई भी वेबसाइट पर अपनी इन्फॉर्मेशन सबमिट करी होगी, तो आपके अलावा वो इन्फॉर्मेशन जब तक सर्वर पर नहीं पहुंच जाती जिसकी वो वेबसाइट है, तब तक बीच में कोई नहीं देख सकता। ओके, तो वहाँ पर क्या होता है, POST method का यूज़ हो रहा होता है। वहाँ पर सेंसिटिव इन्फॉर्मेशंस होती हैं, पासवर्ड होता है या आपका यूज़र नेम होगा, पासवर्ड होगा या कोई अदर डिटेल होगी, तो वहाँ पर क्या करते हैं, बैकएंड में POST method का यूज़ हो रहा होता है। इस वजह से सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन सर्वर तक नहीं पहुंच जाती जब तक कोई नहीं देख पाता। अब फ्रेंड्स, इन जो भी मैंने अभी आपके सामने बातें करी है, इन बातों को मैं प्रैक्टिकली प्रूफ करूंगा, तो ऐसा नहीं कि आप वीडियो स्किप करके चला जाए। मैं इन दोनों बातों को प्रैक्टिकली प्रूफ करके दिखाऊंगा कि गेट यूज़ करते हैं तो इन्फॉर्मेशन शो होती है और पोस्ट यूज़ करते हैं तो इन्फॉर्मेशन शो नहीं होती है। अभी हम प्रैक्टिकल के जरिए प्रूफ करने वाले हैं। तो फ्रेंड देखिए, अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है तो बस एक अप्रिशिएट चाहता हूँ मैं आपसे, वो है इस वीडियो को लाइक कर दीजिए अगर आपने अभी तक लाइक नहीं करा, और सिर्फ आप वीडियो देखते हैं चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, इसमें आपका कुछ लगेगा तो नहीं, ठीक है। तो चलिए अब मैं आपको इसका प्रैक्टिकल दिखाता हूँ। देखिए फ्रेंड्स, मैंने विजुअल स्टूडियो कोड को ओपन कर लिया है और यहाँ पर देखिए सबसे पहले एक HTML file को बनाया है और इस HTML file को मैंने नाम दिया है गेट अंडरस्कोर फॉर्म। अब आपको बहुत ध्यान से समझना है, वीडियो स्किप बिल्कुल मत करना, नहीं तो आपसे कुछ ना कुछ मिस हो जाएगा, फिर आपको समझ में नहीं आएगा। HTML file मैंने क्यों बनाई है, क्योंकि मुझे एक फॉर्म बनाना है। देखिए यहाँ पर मैंने फॉर्म टैग स्टार्ट किया हुआ है ना बॉडी के अंदर, देखिए यहाँ पर तो मुझे एक फॉर्म बनाना था, इसलिए मैंने एच टी एम एल फाइल को बनाया पहले, ठीक। अब अगर आपको फॉर्म बनाना नहीं आता, आप बहुत अच्छे से फॉर्म के अंदर काम करना चाहते हैं, फॉर्म को बनाना सीखना चाहते हैं, तो मैंने एच टी एम एल में ऑलरेडी आपको फॉर्म बनाना सिखा दिया था। उस वीडियो का लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। और मैं यह मान के चल रहा हूँ कि आप PHP तब सीख रहे हैं जब आपको H T M L, C S S वगैरह आता है, ठीक है। क्योंकि PHP देखिए बात की लैंग्वेज है, अगर आपको सब चीज़ें आती है तभी आप सीख रहे हैं, मैं ऐसा मान के चल रहा हूँ। इसलिए मैं देखिए यहाँ पर फॉर्म पर ज़्यादा फोकस नहीं करूँगा, मैं फोकस किस पे करूँगा, जो PHP है उस पर, ठीक है। लेकिन मैं फिर भी आपको लिटिल बिट समझाता हुआ चलूँगा। तो देखिए फ्रेंड, मैंने यहाँ पर क्या करा है, एक फॉर्म बनाया है और फॉर्म बनाने के लिए मैंने फॉर्म टैग लगाया है। आपको मालूम होगा फॉर्म बनाने के लिए फॉर्म टैग लगाते हैं। तो देखिए फ्रेंड, यहाँ पर कुछ लिखा हुआ है, तो फिलहाल आप यहाँ पर ध्यान मत दो जो मैंने सेलेक्ट किया है। अभी आप ये मान के चलो कि हमने फॉर्म टैग को स्टार्ट किया है और हमने फॉर्म बना लिया। तो देखिए फ्रेंड, हमने फॉर्म में क्या करा है, दो इनपुट बॉक्स बनाए जिससे हम एक तो नेम की एंट्री लेंगे और एक ईमेल की एंट्री लेंगे, ठीक है, और एक सबमिट बटन बनाया है। तो चलिए पहले मैं आपको आउटपुट दिखा रहा हूँ कि ये दिखेगा कैसा फॉर्म, ताकि आपको थोड़ा और क्लियर हो जाए। तो सिर्फ हमने फॉर्म बनाया जिसमें हमने दो इनपुट लेने के लिए इनपुट बॉक्स बनाए, एक नेम का इनपुट ले रहा है, एक ईमेल का इनपुट ले रहा है और एक सबमिट बटन है। फाइल को सेव किया मैंने, तो हमने लोकल होस्ट में जाकर हमने PHP प्रोजेक्ट वाले फोल्डर को ओपन कर लिया है और इसके अंदर देखिए हमें ओपन करना है। देखिए यहाँ पर है वो file get underscore form dot H T M L, तो इस फाइल को मैं ओपन कर रहा हूँ। तो यहाँ पर देखिए हमने ये फॉर्म डिज़ाइन करा है, ओके, क्या करा है, फॉर्म डिज़ाइन। तो फ्रेंड देखिए यहाँ पर ये फॉर्म आपके सामने भी शो हो गया है, लेकिन आपको क्या समझना है वो देखिए फिर से आपको मैं याद दिला रहा हूँ कि अभी हमने देखा कि हमने एक फॉर्म बनाया है। अब फॉर्म बनाने के बाद जो इसमें हम डेटा एंटर करेंगे ना, उस डेटा को हम क्या चाहते हैं कहीं ना कहीं स्टोर करना। तो स्टोर करने से पहले डेटा को कलेक्ट करना पड़ेगा। तो डेटा को कलेक्ट करने के लिए हम PHP के अंदर दो मेथड को यूज़ करते हैं, गेट और पोस्ट। तो मैं आपको सिखा रहा हूँ कि आप चाहें तो गेट भी यूज़ कर सकते हैं, आप चाहें तो पोस्ट भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा पोस्ट यूज़ किया जाता है। क्यों? क्योंकि जो भी सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन होती है ना, वो किसी को दिखाई नहीं देती। और इसी चीज़ को प्रूफ करने के लिए हम ये सब चीज़ें जो एग्जाम्पल हैं ये सब देखेंगे। हम क्या करेंगे, गेट वाले मेथड को यूज़ करके देखेंगे और इस फॉर्म से डेटा को कलेक्ट करके देखेंगे। तो पहले तो हमने क्या करा, एच टी एम एल फाइल बनाई और उसके अंदर हमने फॉर्म बनाने वाले टैग लिखे ताकि ये फॉर्म बन पाए। पहला काम तो हमें फॉर्म बनाना पड़ेगा ना, बाद में हम PHP के गेट और पोस्ट यूज़ कर पाएंगे, फॉर्म ही नहीं होगा तो काहे में यूज़ करके देखेंगे। तो पहले हमने फॉर्म बना लिया, ओके, इतना काम हमने कर लिया। तो अभी हम इस वाले चीज़ को यहीं छोड़ रहे हैं और हम चलते हैं PHP के अंदर। अब देखिए हम क्या करें, गेट मेथड को यूज़ करना चाहते हैं। क्यों? क्योंकि हम उस HTML फॉर्म से डेटा को कलेक्ट करना चाहते हैं, जो भी उसको फिल करे और सबमिट पे क्लिक करे तो डेटा कलेक्ट हो जाए। तो उसके लिए देखिए हमने एक फाइल और बनाई और इस फाइल का नाम देखिए मैंने क्या दिया हुआ है, get underscore P H P underscore script get P H P script. और ये मैंने PHP स्क्रिप्ट किसके लिए लिखी है, जो अभी हमने फॉर्म बनाया ना उसके लिए, ठीक है। लेकिन इस PHP स्क्रिप्ट के अंदर मैं क्या यूज़ करूँगा, गेट मेथड को, इसलिए मैंने इसका नाम ही क्या रख लिया, गेट PHP स्क्रिप्ट। और उस फॉर्म का नाम क्या रख लिया, गेट फॉर्म, ताकि हमें याद रह सके कि इसके अंदर हम गेट वाले मेथड को यूज़ करना चाह रहे हैं। अब देखिए फ्रेंड, यहाँ पर हमने PHP वाली फाइल के अंदर क्या करा, सबसे पहले हाई प्रिंट किया, उसके बाद हमने PHP को स्टार्ट किया और उसके बाद इको टैग से हमने प्रिंट किया। क्या, देखो वो समझना, मैंने आपको समझाया कि गेट वेरिएबल एक सुपर ग्लोबल वेरिएबल है और एक्चुअल में ये एसोसिएटिव एरे भी है। तो फ्रेंड हम जो फॉर्म में नेम पास करेंगे ना, वो नेम इस सुपर ग्लोबल वेरिएबल के अंदर आ जाएगा। यानी यहाँ पर ये नेम जो नाम मैंने लिखा हुआ है ना, वो मैंने फॉर्म में भी यूज़ किया हुआ है। तो गेट के पास क्या आ जाएगा, नेम एक्चुअल में, और इको क्या करेगा, उस नेम को प्रिंट कर देगा, ठीक है। और देखिए फ्रेंड लास्ट में हमने यहाँ पर क्या करा, PHP को क्लोज कर दिया, फिर हमने बी आर टैग लगाया ताकि हम नई लाइन से स्टार्ट कर सकें। और एक्चुअल में हमने PHP को यहाँ इसलिए क्लोज करा कि हम ऐसे बाहर लिख पाएँ, ठीक है। तो इसलिए हमने PHP को यहाँ क्लोज करा कि डायरेक्ट हम बाहर लिख पाए और वो ब्राउज़र पर एज इट एज डिस्प्ले हो जाए। तो यहाँ पर मैंने देखिए दोबारा से स्टार्ट करा है, एक सिंपल टेक्स्ट लिखा हुआ है, योर ईमेल एड्रेस इज़, ये एज इट एज ब्राउज़र पे शो होगा, ठीक है। उसके बाद हमने PHP को फिर से स्टार्ट किया और फ्रेंड देखिए यहाँ पर इस बार मैंने पैरामीटर के रूप में ईमेल यूज़ किया हुआ है और एक्चुअल में ये ईमेल फॉर्म में भी है। तो जो फॉर्म में हमें यहाँ पर वही लिखना है जो हमने फॉर्म में सेट किया है। क्यों? क्योंकि ये सुपर ग्लोबल वेरिएबल में तभी डेटा कलेक्ट हो पाएगा। अब देखिए ये PHP फाइल है और ये फॉर्म हमारा यहाँ पर है। देखिए ये फॉर्म का यहाँ पर टैग लिखे हुए सारे और ये PHP फाइल है। लेकिन ये कैसे हो पाएगा कि ये फॉर्म से डेटा यहाँ इस वेरिएबल में पहुँच जाए, ये होगा कैसे? ये दोनों फाइल तो अलग अलग हैं। तो ये, ये काम करने के लिए हम क्या करेंगे, मेथड का यूज़ करेंगे। तो वो मेथड हमने कहाँ लगाया हुआ है, पहले हमें फॉर्म बनाना है, फिर हमें PHP का यहाँ पर ये स्क्रिप्ट लिख ली। उसके बाद देखिए जो हमने फॉर्म टैग स्टार्ट करा था ना, उसके अंदर हम लिखना है एक्शन इक्वल टू अब हमारी PHP फाइल का नाम। तो PHP फाइल का नाम क्या है, तो देखिए यहाँ ऊपर देखिए आप, ये रही PHP फाइल। तो PHP फाइल का नाम है get underscore P H P underscore script file, get P H P script file. तो वही हमें यूज़ करना है यहाँ पर नाम के रूप में एक्शन के अंदर, जिस नाम से हमने PHP फाइल को बनाया है, ठीक है। कोई अदर नाम नहीं लेना है, अदरवाइज़ काम नहीं होगा। तो बिल्कुल सेम नाम है हमारी PHP फाइल का नाम, देखिए यही है। उसके बाद एक्शन के बाद आपको यूज़ करना है मेथड। अब मेथड में अभी हम कौन सा सीख रहे हैं, गेट वाला यूज़ करना। वैसे एक और अभी पोस्ट, मैं आपको पोस्ट भी यूज़ करना सिखाऊंगा, बट पहले हम सीख रहे हैं गेट वाला यूज़ करना। तो यहाँ हमने कौन सा मेथड यूज़ करा है, गेट वाला, ठीक है। अब, अब हम इसे सेव कर देते हैं। ये वाली फाइल हमने ऑलरेडी पहले ही सेव करके रखी हुई है, दोनों फाइल सेव है। अब दोबारा से हम क्या करते हैं, इस HTML फाइल को ब्राउज़र में लोड करते हैं और फॉर्म को सबमिट करके देखेंगे। चलिए तो यहाँ पर मैं रिफ़्रेश कर देता हूँ एक बार।
और देखिए अब मैं नाम और ईमेल ये एंटर करूँगा। तो देखिए फ्रेंड मैंने नेम और ईमेल एड्रेस एंटर कर दिया। आप देखिए मैं जैसे ही सबमिट पर क्लिक करूँगा तो यहाँ पर देखिए लिखा गया हाय अभिषेक और योर ईमेल एड्रेस इज़, ये प्रिंट हो गया। लेकिन मुझे ये नहीं दिखाना है आपको, मुझे देखिए क्या दिखाना है, आप नोटिस करें, बिल्कुल फोकस करें और ध्यान से देखें। यहाँ ऊपर देखिए, यहाँ यूआरएल में नोटिस करें यहाँ पर, तो यहाँ पर देखिए नेम, मैंने नेम के रूप में क्या पास करा है वो यहाँ पर दिख गया, ठीक है। और मैंने ईमेल क्या दिया है वो ईमेल देखिए यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि मैंने ये ईमेल दिया है, तो मेरा ईमेल और यहाँ पर नेम पता लग गया है। अब यहाँ पर तो मैंने इस फॉर्म में नेम और ईमेल एड्रेस ही सबमिट करा था, मान लो नेम और ईमेल एड्रेस के बाद पासवर्ड भी होता तो यहाँ पर पासवर्ड भी दिखाई दे जाता। तो मैं आपको यही समझा रहा हूँ कि अगर हम गेट वाले मेथड का यूज़ करते हैं तो यूआरएल में जो सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन होती है ना वो दिखाई देती है। तो फ्रेंड आप ये भी सोच रहे होंगे कि देखिए यहाँ प्रिंट हो गया जब भी तो पता लग जाएगा। तो फ्रेंड मैं आपको एक बात बताता हूँ, ये तो मैंने जस्ट आपको एक आउटपुट दिखाने के लिए प्रिंट किया है। एक्चुअल में ये जो डेटा है ना ये तो सर्वर में जाकर स्टोर होगा। अभी आगे आने वाले वीडियो के अंदर हम डेटाबेस में डेटा को स्टोर करना भी सीखेंगे। आज तो मैं आपको गेट एंड पोस्ट का यूज़ करके दिखा रहा हूँ इस वीडियो के अंदर, लेकिन आगे आने वाले वीडियो में हम डेटाबेस में डेटा को स्टोर करेंगे। तो ये जो डेटा है ना ये तो डेटाबेस में स्टोर होगा, यहाँ ऐसे ब्राउज़र में डिस्प्ले थोड़ी होगा। लेकिन अगर हमने गेट मेथड का यूज़ करा तो वो भले डेटाबेस में स्टोर हो जाए, बैकएंड में सारा काम हो जाए, लेकिन वो यहाँ यूआरएल में ज़रूर दिखाई देगा। तो फ्रेंड गेट मेथड का यूज़ नॉन सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन को सेंड करने के लिए किया जाता है, जो कि सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन नहीं है, जैसे नेम वगैरह हो गया या ईमेल एड्रेस भी हो गया, तो नॉन सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन है तो आप किसका गेट मेथड का यूज़ कर सकते हैं। लेकिन अगर पासवर्ड वगैरह है या कोई ऐसी इन्फॉर्मेशन है जिससे वेबसाइट को हैक किया जा सकता है या आपके क्लाइंट का डेटा चुराया जा सकता है, तो जो डेवलपर होते हैं ना वो इस वाले मेथड का यूज़ नहीं करते हैं। लेकिन फ्रेंड हमें गेट मेथड के बारे में पता होना चाहिए, इसलिए मैंने आपको बताया। ओके फ्रेंड देखिए गेट आपको समझ में आया होगा। एक बार मैं आपको पोस्ट के साथ कंपेयर करके दिखाऊंगा तो बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो चलिए आप पोस्ट वाले को देखते हैं। तो यहाँ पर देखिए अब मैंने post underscore form dot H T M L यानी ये वाली फाइल को ओपन कर लिया है और इसमें मैंने अलग से फिर से एक एच टी एम एल कोड लिखा है और यहाँ पर मैंने फिर से वही फॉर्म बनाया है जो अभी हमने गेट के लिए बनाया था। फॉर्म वही है, लेकिन यहाँ पर हमने मेथड को बदल दिया है। यहाँ पर देखिए हमने एक्शन के अंदर post underscore P H P script वाली पी एच पी फाइल को यूज़ करा है, यानी ये वाली फाइल की बात कर रहा हूँ मैं जो ऑलरेडी मैंने यहाँ पर बना के रखी हुई है। तो चलिए पहले मैं आपको यही फाइल दिखा देता हूँ। इस फाइल के अंदर क्या किया है, वही हमने किसको, नेम को और ईमेल को प्रिंट कर लिया। लेकिन फ्रेंड मैं आपको एक बात बताता हूँ कि इस वाली स्क्रिप्ट के अंदर मैंने सुपर ग्लोबल वेरिएबल के रूप में पोस्ट को यूज़ करा है, ना कि गेट को। तो पोस्ट को यूज़ करा है ना, देखिए बस यहाँ पर पोस्ट किया है, बाकी सब कुछ कोड वही है।
यहाँ पर सिर्फ पोस्ट यूज़ हुआ है। तो यहाँ पोस्ट हुआ है तो इसकी जो HTML फाइल है यानी इसका जो फॉर्म है इसके अंदर देखिए मेथड में मैंने कौन सा यूज़ करा है, आप यहाँ पर ध्यान दीजिए जहाँ मैं सेलेक्ट कर रहा हूँ ना, तो देखिए यहाँ पर मेथड में कौन सा यूज़ हो रहा है इस बार, पोस्ट। ओके, बाकी फॉर्म वही है, कोड में जो इसका जो PHP वाला कोड है इसमें बस छोटा सा चेंजेस है, वो है कि हमने यहाँ पर जो सुपर ग्लोबल है वो पोस्ट को यूज़ करा है, गेट को यूज़ नहीं करा। अब इतने से चेंज से देखिए फ़र्क कितना बड़ा पड़ेगा, वो चीज़ आपको यहाँ पर समझनी है। तो इस वाली फाइल को पहले मैं आपको लोड करके दिखाता हूँ ब्राउज़र में। इस HTML फाइल को हम ओपन करते हैं और इसका आउटपुट देखते हैं। तो पहले तो हम क्या करते हैं, वापस से PHP प्रोजेक्ट वाले फोल्डर में आ जाते हैं और यहाँ पर देखिए आपको लास्ट में आई थिंक दिखाई दे रहा हो पोस्ट फॉर्म डॉट HTML, ये वाली फाइल को मैं ओपन करता हूँ। तो फॉर्म तो देखिए वही आएगा क्योंकि दोनों एग्जाम्पल में मैंने फॉर्म वही यूज़ करा है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए इंपॉर्टेंट क्या है वो आपको ध्यान देना है। मैं नेम एंड ईमेल एड्रेस यहाँ पर सबमिट करने जा रहा हूँ। तो देखिए फ्रेंड, मैंने सबमिट बटन पर क्लिक करा तो यहाँ आप देखिए यूआरएल में यूआरएल में आपको कोई भी इंफॉर्मेशन दिखाई नहीं दे रही। यहाँ तो मैंने खुद जानबूझ के प्रिंट करा हुआ है, वो सिर्फ आपको आउटपुट दिखाने के लिए। एक्चुअल में ये जो यहाँ प्रिंट हो रहा है ना, ये यहाँ ऐसे ब्राउजर में प्रिंट नहीं होगा, ये तो डेटाबेस में जाकर स्टोर होगा। फ्रेंड हमारा काम क्या है, HTML फॉर्म से डेटा को कलेक्ट करके सर्वर पर स्टोर करना, ना कि ऐसे डिस्प्ले करना। ये तो सिर्फ एक आउटपुट है आपको बताने के लिए, क्योंकि अभी तो मुझे आपको कुछ ना कुछ तो दिखाना था ना कि काम हुआ या नहीं, इसलिए मैंने प्रिंट करा है। लेकिन आपको यहाँ पर नोटिस क्या करना है, ये मत देखिए, इसको तो मैं हाइड भी कर सकता हूँ, इसे प्रिंट ही ना करूँ तो दिखेगा नहीं। आप यहाँ देखिए यूआरएल में कोई भी इंफॉर्मेशन दिखाई नहीं दे रही, ना नाम ना ईमेल एड्रेस। लेकिन इससे पहले वाले एग्जाम्पल में नेम और एड्रेस सबमिट होने के बाद दिखाई दे रहा था। तो गेट और पोस्ट में यही तो डिफरेंस है जो मैं आपको समझा रहा हूँ। अगर गेट मेथड यूज़ करते हैं तो इन्फॉर्मेशन कहाँ दिखाई देती है, यूआरएल में, और पोस्ट यूज़ करते हैं ना तो बैकएंड में सारा काम होगा और वो डेटा कहाँ चला जाएगा, सर्वर पर, और कोई भी जो सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन है ना उसको चुरा नहीं पाएगा। तो फ्रेंड पोस्ट का सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है। अब चलिए मैं इसको एक बार कमेंट बनाता हूँ ताकि आपको और अच्छे से बात समझ में आए। तो यहाँ पर मैं पोस्ट वाली जो PHP स्क्रिप्ट है इसके अंदर जाता हूँ, ठीक है, और यहाँ पर जो मैंने प्रिंट वगैरह कर रखा है ना, इसको प्रिंट करता ही नहीं हूँ, ठीक है, इसको कमेंट बना देता हूँ। तो मैंने देखिए इसे कमेंट बना दिया, मैं इसे सेव कर देता हूँ और फिर से मैं लोड करता हूँ। तो देखिए फ्रेंड फॉर्म के अंदर मैं फिर से डाटा फिल करता हूँ। तो देखिए मैंने जैसे ही सबमिट पर क्लिक किया तो यहाँ पर देखिए जो डेटा है ना, मान लीजिए वो डेटाबेस में चला गया और यहाँ पर यूआरएल में देखिए कोई इन्फॉर्मेशन शो नहीं हो रही। तो पोस्ट का यूज़ करके आप सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन को हाइड कर सकते हैं, ठीक है। और अगर आप गेट यूज़ करते हैं तो दिखाई देगा। एक बार मैं गेट का भी आपको कमेंट बनाकर दिखाता हूँ कि देखिए यहाँ तो दिखाई देगा, भले यहाँ सबमिट होने के बाद दिखाई ना दे। देखिए यहाँ पर हम गेट वाले PHP स्क्रिप्ट के अंदर आ गए हैं और यहाँ पर इसे हम कमेंट बना देते हैं, फाइल को सेव करते हैं और यहाँ हम एक बार फिर से लोड करेंगे गेट फॉर्म HTML, ठीक है। और इस बार डेटा फिल करके देखते हैं और सबमिट पर क्लिक करता हूँ मैं। तो देखिए जो डेटा है वो डेटाबेस में जा चुका है, ये हम मान लेते हैं। उसके बावजूद भी देखिए इन्फॉर्मेशन हमें यूआरएल में दिखाई दे रही है। वो इसलिए दिखाई दे रही है क्योंकि हमने गेट मेथड को यूज़ किया हुआ है। तो आई थिंक फ्रेंड आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा कि गेट और post method का यूज़ क्यों किया जाता है PHP में। और फ्रेंड आगे चल के हम जब डेटाबेस कनेक्टिविटी देखेंगे एसक्यूएल के साथ तो उसमें हम इसका यूज़ करेंगे, तो इसलिए मेरे को इसको बहुत अच्छे से आपको समझाना जरूरी था। सो फ्रेंड आज के वीडियो में केवल इतना ही। यदि आपको वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और यदि आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। इस वीडियो को, इस प्लेलिस्ट को अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर करिए। Thanks for watching.